वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूँ कि अगर आपके telegram की वीडियो डाउनलोड नहीं हो रही है तो गाइस वो क्यों डाउनलोड नहीं हो पा रही हैं और आप इन्हें किस तरह से डाउनलोड कर सकते हो। तो इसके लिए सबसे पहले आपको अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पे आना है और फिर आपको अपने telegram एप्लीकेशन को ओपन करना है। telegram को ओपन करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अब आपको यहाँ पे ऊपर इन थ्री लाइंस पे क्लिक करना है। थ्री लाइंस पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। अब आपको यहाँ पे एक सेटिंग्स वाला ऑप्शन दिख रहा होगा, आपको इस पर क्लिक करना है। सेटिंग्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस ओपन हो जाएगा। तो गाइस अब आपको यहाँ पे करना क्या है, आपको अब यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है डेटा एंड स्टोरेज। अब आपको इस डेटा एंड स्टोरेज वाले ऑप्शन को ओपन करना है। डेटा एंड स्टोरेज वाले ऑप्शन को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा रीसेट ऑटो सेटिंग। अब आपको इस रीसेट ऑटो डाउनलोड सेटिंग वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है और फिर गाइस आपको जो है यहाँ पे इस रीसेट वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे रीसेट कर लेना है। रीसेट करने के बाद अब आपको वापस से अपने फ़ोन की होम स्क्रीन पे आना है। अब गाइस आपको अपने telegram एप्लीकेशन पे लॉन्ग प्रेस करना है। लॉन्ग प्रेस करने के बाद अब आपके सामने यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन ओपन हो जाएंगे। तो आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा ऐप इन्फो। अब आपको इस ऐप इन्फो वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसे ओपन कर लेना है। ऐप इन्फो पे क्लिक करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस आ जाएगा। सबसे पहले तो आपको इस परमिशंस वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको ओपन करना है। परमिशन वाले ऑप्शन पे क्लिक करके ओपन करने के बाद आपको जो यहाँ पे सारी परमिशंस को अलाउ कर देना है। सभी परमिशंस को इस तरह से अलाउ करने के बाद अब आपको यहाँ पे एक ऑप्शन मिलेगा स्टोरेज एंड कैचा। अब आपको इस स्टोरेज एंड कैचा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके इसको ओपन कर लेना है। स्टोरेज एंड कैचा को ओपन करने के बाद अब आपके सामने कुछ ऐसा इंटरफेस होगा। फिर आपको यहाँ पे एक ऑप्शन देखने को मिलेगा क्लियर कैचा। अब आपको इस क्लियर कैचा वाले ऑप्शन पे क्लिक करके कैचा जो है इसको क्लियर कर लेना है। इतना करने के बाद आपको वापस आना है। वापस आने के बाद फिर आपको यहाँ पे एक और ऑप्शन देखने को मिलेगा जिसका नाम है मोबाइल डेटा एंड वाईफाई। आपको इसको जो है ओपन करना है। मोबाइल डेटा एंड वाईफाई वाले ऑप्शन को ओपन करने के बाद अब गाइस आपको जो है अगर आपके फ़ोन में बैकग्राउंड डाटा इस तरह से बंद है तो आपको इस वाले ऑप्शन को ओपन कर लेना है। फिर गाइस आपको वापस आना है और फिर वापस आने के बाद वापस आने के बाद अब आपको अपने फ़ोन में प्ले स्टोर को ओपन करना है। प्ले स्टोर को ओपन करने के बाद अब आपको यहाँ सर्च बार में सर्च करना है telegram. और अगर गाइस आपके telegram में कोई अपडेट आया है तो आपको सिंपली अपने telegram को अपडेट कर लेना है, क्योंकि कई बार हम सालों तक अपने telegram को अपडेट नहीं करते, जिसके कारण उसमें अलग अलग तरह की प्रॉब्लम आना शुरू हो जाती है। सो गाइस आपको अपने telegram को अपडेट कर लेना है और फिर अपडेट करने के बाद एक बार आपको अपने फ़ोन को पावर बटन पे लॉन्ग प्रेस करना है और आपके फ़ोन को जो है एक बार रिबूट, रिफ्रेश या फिर रीस्टार्ट कर लेना है। इतना करने के बाद सारी सेटिंग्स आपके फ़ोन में सही तरह से अप्लाई हो जाएंगी। और फिर जब आप अपने telegram को ओपन करोगे और गाइस जो वीडियो डाउनलोड करने की कोशिश करोगे तो अब आपकी सारी वीडियोस डाउनलोड होना शुरू हो जाएंगी। सो इस तरह से आप अपने telegram में कोई भी वीडियो को डाउनलोड कर सकते हो। वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करके जाना और अगर आप हमारे चैनल पर नए हो तो हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना।